complaint under CRPC यानि complaint magistrate के सामने कैसे फाइल की जाएगी और complaint का प्रारूप क्या होगा और complaint किन किन प्रस्टिटियों में कैसे कैसे फाइल होगी तो सबसे पहले किसी भी मसले या matter को लेके complaint फाइल करने के लिए ये जरूरी हो कि कोई cause of action arise हुआ हो यानि कहने का तात पर ये है कि कोई घटना घटित हुई हो जिसको लेकर कि शिकायत संबंधित local police station पे की गई हो और local police station में जो शिकायत की जाती है वो CRPC के provision 154.1 के तहट application दी जाती है और अगर वो शिकायत परमाफिसाई अगर परमाफिसाई वो cognizable offense को describe करता है यानि संगी अपराद को तो FIR mandatory लिखा जाना है और अगर संगी अपराद नहीं है तो उसमें वो NCR की तरफ बढ़ेगा मान लेजिए कि station house अफसर ने FIR लिखने से मना कर दिया जैसा कि ज़्यादातर हो रहा है अब ऐसी स्थिती में आपके पास 154 में superintendent of police या जहां पे commissionerate है commissioner of police को application file करेंगे और उसके बाद में अगर उस पे भी FIR दर्श नहीं हुई तो आप 156 CRPC में magistrate के यहां FIR दर्श करने के लिए या तो direction करा सकते हैं और magistrate उसी 156 CRPC की application को सुखवा सी वर्सेज स्टेट आफ उत्तर परदेश का judgment का reference देते हुए उस 156 की application को complaint में treat कर लेता है तो एक complaint CRPC में इस procedure से आ गया यानि अगर indirect way में मानें तो जो 156 की application magistrate के जरिये से complaint rate की गई है एक complaint CRPC के provision में एक यह हो गया और दूसरा जो CRPC के provision में complaint है वो 190 CRPC में written complaint magistrate के सामने उस घटने के बाबत में फाइल करना होगा जिसके बारे में पुलिस यानि लोकल पुलिस इस्टेशन हाउस अफसर को देने के बाद जब उसने कारवाई नहीं की हो तो जब आप 154 की application 154 की application SV को देते हैं या पुलिस कमिशनरेट में कमिशनर को देते हैं और उसके जरिये से भी action नहीं होता है तो आप directly complaint under the provision of CRPC 190 CRPC में direct complaint magistrate के सामने फाइल कर सकते हैं उसको describe करते विए या उलेखित करते विए कि थाने पे और SP को application दी गई थी they have done nothing यानि no action has been taken ये प्ली लेते भी आप 190 में complaint file कर देंगे अब जब complaint file होगा तो magistrate क्या करेगा कि complaint को verify करेगा verify करने के लिए initial stage पे 200 CRPC का magistrate वियान लेगा यानि जो complain में complain की गई है magistrate के सामने उसको complainant को magistrate verify करने के लिए 200 का वियान वो अपना खुद court में record करेगा उसके बाद अगर magistrate को लगता है तो उसमें 202 CRPC के witnesses को record करेगा उसके बाद ये एक हिसाब से complaint की proceeding complete हो गए अब अगर परमाफिसाई offense from the parisal of the complaint under section 190 CRPC अगर made out हो रहा है तो magistrate उसको 203 और 204 के provisions की proceeding को initiate करेगा और अगर गलत हुआ तो वो proceeding उसी stage पे 203 और 4 के provisions को apply करते विए complaint को reject कर सकता है तो इस हिसाब से आपके complaint का CRPC के provision में ये दूसरे type का है जो directly आपने file कर दिया एक 156 की application जो complaint में treat भी दूसरा ठाने पे और SP को application देने के बाद आपने directly 190 CRPC में complaint file कर दिया 200-200 के बयान के बाद magistrate अगर चाहे तो 203 और 4 में proceeding को initiate करेगा और अगर लगेगा कि नहीं करने लायक नहीं है तो वो at the stage of summoning वो वहीं पे case को close कर सकता है तो CRPC के provision में एक complaint 156 के थुरू जब वो treat कर लेता है magistrate complaint में तो एक complaint ये हो गई और एक directly complaint जो 190 CRPC में file होती है ये directly complaint है इस इसाब से CRPC के provisions के तहट आप संबंदिध मजिस्टेट के court में complaint file कर सकते हैं और complaint को 190, 200 और 202 CRPC में define किया गया है क्यों। झाल झाल